So hello friend, welcome to exam Guru ji. So आज के इस यहाँ पर हम आपके लिए hand compaction and machine compaction के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लेके आए हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे difference between hand compaction and machine compaction के ऊपर क्वेश्चन एग्जाम में कैसे बन सकता है, आपको यहाँ पर हम कंपेयर करके बताएंगे। तो देखिए यहाँ पर आ, कुछ पॉइंट दिए गए हैं एंड पर्टिकुलरली इनके क्वालिटी ऑफ कंपैक्शन क्या है, Hand Compaction की कितनी होती है एंड Machine Compaction की क्या होती है, इस तरह से पॉइंट्स जो हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो देखिए यहाँ पे quality of compaction, hand compaction की अगर आप बात करें तो ये आपको सेटिस्फाई कर देती है, क्वालिटी जो होती है कंपैक्शन की तो आपको सेटिस्फाई कर देगी। लेकिन ये जो होती है मशीन, ये आपको बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई करती है, मोस्ट सेटिस्फाई करेगी। एंड इक्विपमेंट की रिक्वायरमेंट की अगर आप बात करेंगे तो Hand Compaction में आपको क्या चाहिए, सिर्फ कंपैक्शन के लिए टेम्पिंग रोड जो होती है, टेम्पिंग रोड जो होती है उसकी ही आपको ज़रूरत पड़ती है। लेकिन हमारे पास जो Machine Compaction की बात जब भी आती है तो हमारे पास तीन तरह के वाइब्रेटर होते हैं। एक होता है इंटरनल, जिसको आप नीडल वाइब्रेटर भी बोलते हैं। एक होता है फोरम वाइब्रेटर। फोरम वाइब्रेटर जो होता है इसको आप एक्सटर्नल वाइब्रेटर भी बोलते हैं बोलते हैं। एंड लास्ट वन जो होता है वो होता है स्क्रीड वाइब्रेटर। स्क्रीड वाइब्रेटर जो होता है इसको आप सरफेस वाइब्रेटर के नाम से भी जानते हैं। तो मशीन में इन तीनों की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि भाई स्लम्प जो होता है वो Hand Compaction के लिए कितना रिक्वायर्ड होता है एंड मशीन के लिए कितना रिक्वायर्ड होता है। तो स्लम्प जो होता है हाथों से बना हुआ आपको बहुत ज़्यादा स्लम्प की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन इसमें लेस की ज़रूरत पड़ती है। वाटर सीमेंट रेशो की अगर आप बात करेंगे, वाटर सीमेंट रेशो इसमें भी आपको ज़्यादा ही चाहिए। हाथों से कंपैक्शन कर रहे हैं तो भाई पानी तो ज़्यादा वेस्ट होता ही होता है, लेकिन इसमें लेस वाटर की ज़रूरत पड़ेगी। वॉइड्स इन कंक्रीट, वॉइड्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा होंगे। आपको पता है कि हाथों से कंपैक्शन कर रहे हैं तो वॉइड्स रह ही जाते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई भी वॉइड्स रहने के चांसेस नहीं होते, यानी कि लेस वॉइड्स रहेंगे। अगर आप इम्परमेबिलिटी इन कंक्रीट की बात करेंगे, इम्परमेबिलिटी तो इसमें क्या होता है, लेस होती है, इसमें ज़्यादा होती है इम्परमेबिलिटी जो होती है, यानी कि इसमें पानी जो है इम्परमेबल कम जाने के चांसेस होते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा कम जाने के चांसेस होते हैं, इम्परमेबल होता है। एंड सरफेस फिनिश की अगर आप बात करेंगे तो ये आपको सेटिस्फाई कर देता है, सेटिस्फाई कर देगा। लेकिन ये मशीन के द्वारा जब भी आप सरफेस फिनिशिंग की बात करेंगे तो ये बैटर से भी बहुत ही ज़्यादा आपको सेटिस्फाई कर देता है। उसके बाद बॉन्ड जो होता है स्टील एंड कंक्रीट के बीच में वो थोड़ा सा कम होता है, क्योंकि आपको पता है कि भाई Hand Compaction आप कर रहे हैं तो Hand Compaction सेग्रीगेशन आने के चांसेस जो होते हैं बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसमें स्ट्रक्चर जो होगा वो उतना स्ट्रॉन्ग तो नहीं होगा, वो बॉन्ड भी थोड़ा कम ही बनता है। लेकिन इसमें आपको पता है कि बॉन्ड कितना अच्छा बनेगा, बहुत ज़्यादा बनेगा। एंड अगला पॉइंट देखिए यहाँ पर, फिलिंग ऑफ फॉर्म वर्क, जो आपके पास शटरिंग की हुई होती है उसको कितना फिल कर देता है Hand Compaction. तो Hand Compaction जो होती है उसमें ये होता है कि कई बार क्या होता है जो कॉर्नर होते हैं वो अनफिल रह जाते हैं, तो ये इसका एक हानि है। और जो Machine Compaction की बात करेंगे तो उसमें चाहे आपका कोई भी कॉर्नर हो वो कभी भी खाली नहीं रहता है, अनफिल नहीं रहता है, कम्प्लीटली फिल हो जाती है फॉर्म जो होती है, फॉर्म वर्क जो होता है। एंड स्पीड ऑफ प्लेसिंग की अगर आप बात करेंगे, स्पीड ऑफ प्लेसिंग के प्लेस करने की जो स्पीड होती है, हाथों से कर रहे हैं तो भाई लेस ही होगी, मशीन से कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा होगी। तो ये थे हमारे most difference between Hand Compaction and Machine Compaction. So ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में।